अब बॉर्णीं तो अलो फ्यू एंड विल्कम तो पार्सल इंटिनेस्टे स्कूल सो लास्ट क्लास में हमने अकांटिंग के सब फिल्स डिसकस किये थे आज हम पढ़ेंगे अकांटिंग का अधर सब्जेक्ट से रिलेशन देखो अकांटिंग सब्जेक्ट ऐसा है जिसका बहुत से सब्जेक्ट से रिलेशन है बहुत से सब्जेक्ट है तिनका अकांटिंग से रिलेशन है we have the hand to hand relation in our books 6 relations दिया 6 subjects से relations दिया, आज 2 subject क्ये relation पढ़ेंगे, first two तो, आज । रों पढ़ें हीज होगी सभ्सत्य का पाल है accounting subject ता relation with maths relation with Mathematics आज़ो को रैक्त हंतले mathematics subjectiin सभ्सत्य काले ही बंगा रहू, mathematics subject ना पेड़ सित्य window हमने हमारे जिलम में जो एड करना लेस करना सब्रेक्ट करना मल्डिपीशन डिवाइडेशन परसंगेश केल्कुलेट करना यह सारे चीज़े हमने कौन से सब्सक्राइब पढ़िए मैथमेटिक्स मैथमेटिक्स में पढ़िए अब आज जो आप अकाउंटिंग पढ़ेंगे अकाउंटेंची पढ़ेंगे तो आपको कही ना कही इन चीजों की रिपायार्मेंट रहेंगे अकाउंटेंची एक प्रैक्टिकल सा सब्जेक्ट है जिसमें आपको प्रैक्टिस चाहिए होती है जिसमें आपको हर जगे एड क करना यह सब कॉमन चीज़ है आपको एडिशन सब्ट्रेक्शन यह सब करना पड़ेगा अब जब भी अकाउंट को कोई भी चेप्टर उठा लेगा कोई भी चेप्टर पड़ेगा आपको इन सब के दिना वो चेप्टर कंप्रीट नहीं होगा है तो इसका मतलब यह हुआ अकाउंटेंसी सब्जेक्ट का मैखामेटिक से डारेक्ट रिलेशन है अकर इफेक्ट एनी स्टुरेंट मैंको मैट्स के हो जैसे मैट्स में बहुत से टोपिक होता ना बटा जो कुछ चब भी होता है न मुझे उन सब टोपिक से कोई लेना दर नही मुझे यहां पर कोई मीडियम मोड यह सब नहीं पढ़ना मुझे मैट्स के और भी बहुत से टोपिक जोमेट्रिक मेन यह यह नहीं एलजब्र अगर इन सब के रिपार्मेंट है मुझे सिर्फ कोमन मैंस कोमन मैंस मिट्स यह साब अगर आपको इन सब में अच्छी से तयार में कुर्चश ऐसा होते हैं जिनको इन में वी दिक्कत हो नहीं करत अगर एकिन लोग इस सब्सक्राण को नहींframes इस सब सब्सक्राइब करना इसमें अगर इतना चीज में कोई दिक्कत थे किसी को तो भूबी मैं आपको बतातु हूँ लेकिन अगर आपको जन्रल इन सब का नौलेज है तो आप अकाउंटिन से पढ़ेगे आपको इंट्रस आएगा काल्कुलेशन होई गी तो आपको फास्त होई गी अदर्वाइस आप काल्कुलेशन होई थी में करेंगे और धीने काल्कुलेशन होबाएगे तो अगर आपको अकाउंटिन से सब्जेक्ट को पढ़ना है अच्छे से समद्ना है थाइ यह सुल्सक्ट नोलेश रालोलेशन है जो अकाउंटिन से सब्जेक्ट को अग्ला जो रिलेशन है वो हैं रेलेशन स्टेटिस्टिक सब्जेक्ट क्या मुलता है यह भी आपको बता है स्टेटिस्टिक सब्जेक्ट वो सब्जेक्ट है जिसमें आपनों यह सब चीज़े सीगते हैं नमबर फिर अप्ली दाइग्राए मों कि ह्यास उद्र अनालसिस का सब्स्क्राशन आपको दो समय कैसे अमार motor पिछले साम 10% profit कमा है, इस साम एक 8% profit कमा है, आपको क्या रहता है? वोई देख दो यह रहता है, कि फॉर्म का profit का परसन की स्थोड़ा नीचे जा रहता है, इसे बुक्त है analysis करने हैं, करने हम लोग कि फॉर्म ऊपर जाने की नीचे जाने है और अनलेसिस करने के लिए भी हम डाइग्राम की हेल्फ लेट है तो यह सारी चीजे आप लोगने कौन से सब्सक्राइब लेखिए यह स्टेटिस्टिक्स यह स्टेटिस्टिक्स का पार्ट है टीबल डाइग्राम ग्राफ अनलेसिस करना इंट्रेटेशन करना और अकांट्स में भी आपको बहुत सी ऐसी जड़े आरेगी जहां आपको टेबल करने पड़ेगी जहां आपको ग्राफ बनाने पड़ेंगे Accountancy subject is also related with statistics, चले एक ओर relation बढ़ लेते हैं, समय है हमारे पास रिलेक्शन गुञेत लो अगर आपको इस सप्जचे के इस अगर आप किसी फर्म के अकाउन्टिन बना थे, तो आपको उस फर्म पर जो जो लो लिकल कानून लगते हैं उन सब का नॉलेज हो ना चीए कुछ एक्जाम्टल देखांब ऑँ एक्जाम्टल अपनी इंगया प्लोग इंकम टैक्स आपको जानते हैं इंकम के इसमर्ना पड़ता है सब्सक्राइब करते हैं नुबर सेकंड पहले हुआ करता था अगर आपको बता बैट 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 एटेक्स आज कर आगे जी एस्टी गुड्स हैं सालिस सेक्स इसका नमले जो ना चीए नमबर थार्ड पी अप्रोविदेंट फंड नमबर फोर्ड एसाइ एंप्लोई इस्टेट इंशुराइंस मतल आपको उस फॉंप पर जो जो टैक्स या लो है उन सब्जेक्स का उन चीजों का नोलेज वोना चीए अब मालिश ये आपको इंट्व टेक्स का नोलेज इन नही पर धाने से फॉंप के अपने इक फॉंप के अच्छे से नहीं कर बाएंगे कि यूद्व गोलीशीन खरताओ को टेक्स करता रहा चाहिए और वो नोलेज किस से अगर दोस है इसका अगर आपको अगर एक perfect account बना तो आपको accountancy subject के साथ लोग का भी knowledge होना चाहिए हां यूं इंडिया में हजारों लोग हमें हजारों लोग नहीं पढ़ने हैं हमें सिर्फ वोई लोग पढ़ने हैं जो हम जिसका की accounting कर रहे हैं उस पर applicable है उस पर लाग नहीं है तो तो तीन सब्सक्राइब कर देखा बाकि तीन कर देखेंगे हैव नाश्रीग